देखे गौकसी वाला जो मुद्दा था वो उस मुद्दे को मोधी सरकार की आने से योगी सरकार की आने से पूरे उत्तर प्रदेश में ये सारे बुचन खाने बंद हो गए जिससे आवारा पसुओं की संख्या बढ़ गई है इनको खाने ये संख्या की जिप्त मेदारी है इ यहां पर रिंग रोड के किनारे दिन द्याल असकला संकुल अब्यासाइक सेंटर बना वहां पर एक एक दुकान ने पचास पचास लाग रुपए कि है आज आप देखके ये एक भी दुकान की बुकिंग हुई है अच्छे सा लो गया शहर में आज भी दुकानदारी करेग करोड़ रुपा की लाकत से वहां पर बना हुआ लेकिन वह सिर्फ अब तम्मेलन सेमिनार रैली और मिटिंग वहां पर जैसे जैसे आब आदी बढ़ेगी लोगों को सहर के बाहर जाना पड़ेगा आपको काम करना ही पड़ेगा तो सरकारी करें आप जाया भी पार्क खरी यहां यहां नहीं है कि अ कि लृए देख लगी हैं यह घृत रहा है बनारस में जो काशी गोरिडर बनार अब मिल गई है काशी कोरिडॉर नहीं बना था अब बन गया है काशी मतुरा विवाद नहीं उठा था अब उठ चुका है तो यह बदलाव जो हुए है इसकी लिए हम दुबारा यहां पर आए अब थोड़ा रुजान जानेंगे कि क्या रुजान भी बदलाव है या पहले ज कि हम आयते तब अलग मूड़ता अब काशी बहुत बदल चुका है तो किस और जा रहा है काशी कासी विकास के ओर जा रहा है यहां पूरे विकास के हर टमाम चीजिजें गली से लेकर घाट तक के हर चीजें लॉनक में और हो चुकी पिछली बार हम आये थे बात होई ती अलग महौल था अब कितना बदला महौल वही महौल है या नहीं महौल दो पूरी तरह बदल गया है और भाजपा के पती रुजहान बढ़ गया है कासी विशुनात प्रोजेक्ट जो मोदी जी ने दे दिया वह बाबा के समर्थकों में ब होगा भगवान श्रीकृष्ण जो हम हिंदूओं के आराद है यह उसको अपने टार्गेट में जनता जनता के रुख को मोदी जी उनसे बढ़िया कोई पधान मंत्री जनता के रुख को नहीं समझता है और जान रहे हैं अब हम लोग सी कृष्ण के मंदिर के लिए कानूनी और राई नितिक जो लड़ाई लड़नी होगी वह भाजपा के साथ कंदे से कंदा मिला के लड़ेंगे करीडर बनने के बाद रुख बदल गया है ठीक है सर आप से जानेंगे कैसा महोल है देवेंदर सिंग परमारे डोके तुपाधक्स दी सेंटरल बार एस्सोसियेशन अ अब मिना राजगी है या सरकार जो है कासी विश्वनाज करेडोर बना कर युवाओं का बुजुरुगों का और सभी कासी वासियों का दिल जीत लिया है और कासी में बहुत विकास हो रहा है भाजपा सरकार अच्छा काम कर रहा है सरकार अच्छा काम कर रही है अच्छा काशी वन गया इससे रुजान बदला या कुछ नया कुछ दिया है इस वज़य से कासी विश्वनाज करेडोर जो है वह बनारा स्वासीयों के लिए बहुत जरूरी था हम लोग बाबा विश्वनाज के नगरी में रहते हैं और उनसे करूजान है मिष्रा नाम है मेरा बनारत को महौल की बात करेंगे तो बनारत का महौल तो सुरु वाचपा का महौल रहा है चुकि धर्म अध्यान और संस्कृति की नगरी रही है तो और भारती राजमीत में धर्म हमेशा सौप टार्गेट रहा है शुरू सही कहा गया है कि जब जनता अपने कामों का हिसाब बांगे तो उसको धर्म में उल्जा दो तो बीजेपी इस चीज को अच्छी तरह से जानती है उसको लगा कि हम रोजी, रोटी, रोजगार ये तो नहीं दे पा रहे हैं तो धर्म का आड़ लेके जो है ये कारिडोर मंदिर ये सारी चीजे जो है तो ये मूल मुद्दे जो है हमको क्या चाहिए रोजी चाहिए रोजगार चाहिए बड़ी-बड़ी सडके तो बन रही है फोर लेन बन रहा है सडके तो बन रही लेकिन लोग सडक पर आ गए लोग सडक पर आ गए और जो नौकरियों की बात कही गई थी यहां तो हमको लगता है कि पिछले दो सालों में सबसे बड़ा इंफ्रस्ट्रक्ट्रक्चर था समू सीडी ग्रूप सीडी में पिछले देड़ सालों से ग्रूप डी का कोई वेकंसी निकली नहीं रहे हैं सरकार तो कही रही है अब तो हम सब्सक्राइब करेंगे सरकारी कुछ चोड़ेंगे नीचार सेक्षन चोड़के मोदी जी कह रहा है अब यही लग रहा है कि बनारस केंद्री सीलिय बनाया जा रहा है वूट के लिए आप से यही बदाई है यही सवाल है कि भई धरम के नाम पर मुद्दे मूल मुद्दे भूल रहे हैं मेंगाई बढ़ रही है नोकरिया नहीं उन पर बात नहीं हो रही कि पहली बार किसी को नोकरी नहीं मिल जाएगी सबसे बड़ी बात है हर घर में एक नोकरी वाला हो ऐसा तो है नहीं जब से देश आजाद हुआ तब से तो ऐसा था नहीं आज भी वही हाल है थे जो पहले थी जब आप 60 साल इस देश को इतना खोकला कर दी हो तो उसको सही क कुछ आएगा और जब आप काम नहीं करोगे ना तो उस चीज़ का प्राइवेट तरण हो गाई आप आज सिक्षा स्वास लेकिन जो सरकारी चिले में मेडिकल कॉलेजेस बन रहा है तो इसके पहले क्यों नहीं विचार हुआ वो भी यही बात कि रहा है कि विकास हुआ है स पूरे उत्तर प्रडेस में एक पास हुआ था बनारस के लिए वह भी बनारस से घोरगपूर चला गया हॉस्पीटल सिक्षा स्वास की बात करते हैं पूरे प्रडेस में बनाने की बात हुई थी यह कपिल सिब्बल के समय ही वहां इनागरेशन हुआ था लेकिन उसके बाद एम्स का सारा सिस्टम घोरगपू चला गया लगबख वहां त्यार होने की स्थी में है बहुत यहां कैसे प्रोजेक्ट है जो यहां से कहीं और चले गए तो बात राजनी राजनी चीज़ों मने उच्छे आज के डेट में सबसे बड़ी बात है मोदी जी के आने से यहां प जो बिधायक है मंत्री है और सभासाद है खर्च नहीं कर पाए पिछली सरकार में वापस चला गया विकास के नाम पर मोदी जी के यहां सांसत बनने पर चौमुखी विकास हुआ है सवाल स्रिप बणारस के चौनाओं नहीं हो रहा ना चौनाओ तो पुरी उपको और उपक कर ने से नहीं होता है के खली बस फीता कर दी हमने सब रहे जिगा जितनी रूकी ति सब को करकि दिया है बगाई़ा आ अपने कारकाल खतम होने से पहले मैं ने दिखाया कि दिखाया काम किया गया किया गया काम बोलता नहीं दो हजार पंदरा में जब मोदी जी पढ़ान मंत्री बने बनारास के सांसर चुने गया यहां पर रिंग रोड के किनारे दिन देयाल हसकला संकुल ब्यासाइक सेंटर बना वहां पर एक एक दुकाने 50-50 गया शेहर में आदमी दुकानदारी करेगा कि शेहर के बाहर रिंग रोड पर करने जाएगा करोड़ रूबा की लागत से वहां पर बना हुआ लेकिन वह सिर्फ अब सम्मेलन सेमिनार रैली और मिटिंग होती है वहां पर जैसे जैसे आबादी बढ़ेगी लोगों को सहर के बाहर जाना पड़ेगा और हर जगह आपको लिए का मतलब आपको काम करना ही पड़ेगा यह नहीं है जगह चोटी पड़ेगी तो बाहर जाना पड़ेगा यह सचे लेकिन व्यवस्ता तो सरकारी करेगा यहां वहां बढ़ेगा जब हम रहना पिलहाल का डाट तो यह आ रहा है कि मोधी सरकार ने रिकोर्ड तोड़ दिया है बेरोजगारी में इतनी बेरोजगारी किसी सरकार में नहीं सबस्क्राइब करोना में यह मेरा डाटा नहीं है यह सवाल तो सुन लिजी है मेरे कहने से कुछ नहीं होगा ना आपके कहने से कुछ होगा हर सरकार एक डेटा लॉंच करती है कि यह डेटा है उसमें यह कह रहा है कि यूपी सबसे अपना पक्ष रखिएगा मेरे सवाल यह है इसलिए है कि नोटबंदी किया इतना बड़ा फैसला लिया फिर तुरंद करोना आ गया उसके बाद भी डेवलप्मेंट जारी है और सरकार डटा है एन्सयार्बी सरकारी डटा होता निश्णल क्राइम की हर इस्टेट का मालूम होता रिस्टेट आपालोब हुदी अपना बड़ा बदल दी है यह तो कोई मतलब सरकारों में भैस को खोजने के लिए पुलिस निकलती थी आज की सरकारों में राध ही इनको बहगे। मेरे सच है लेकिन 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 एक सक्षिय है एक लाच से ज्यादा क्राइम बड़े हैं इस सरकार में पिछली सरकार पराणी सरकार नहीं लिखती अब सुनी जा रही है पहले देखे मैनुवल होता था अब आल लाइन हो रहा है तो आल लाइन सब लोग कर दे रहे हैं इन्वेस्टिगेशन हो रहा है यहां तो ज्यादा तर सब वकीली बैठे हुए हैं अब इन्वेस्टिगेशन होगा तब उसके बाद जो है चाशिट बनेगे तब अपराद जो है दर्ज किये जाएंगे तो पहले की सरकारे थी दबंगों का नाम सुनके उनकी फायार ही नहीं करेंगे जो भाषपा के दोस्त थे मित्र थे वह अब छोड़के पक्ष पाले में जा चुके हैं अखिलेशिया दव के और टीवी सर्वेवी कहीं ना कहीं इन्होंने यह दिखा रहा है कि हाँ भाषपा को नुकसान हो रहा है महंगाई बेरोजगारी से तो क्या जो दल बद जो इनकी टीम हो अच्छी टीम है शुरू से रही है तेनों ने आकड़े जुटा की पिछली बार छोटी छोटे जो दल है जो चेत्री दल है उनसे इनोंने गड़बंदन किया था बहुत सारी उनकी सरते भी मांगी थी कई लोगों की सरते इनोंने पूरी नहीं की इसलिए बहुत सारे दल जा रहे हैं कई दलों को कई दलों को कई दलों को लग रहा है कि हमारी जो छोटे दल है इनके किये किरा कलापों से उनको नुक्सान होने वाला है यह उधर से अपने दुश्ची आज सबसे बड़ी बात है कि पूरा देश आज याती धर्म के नाम पे उलज गया है और सबसे बड़ी बात है उत्तर प्रदेश में आज याती धरम पराकाष्टा पे है इसका सबसे मूल कारण विपच्छी है आज विपच्छीयों को यह लगने लगा है कहीं न कहीं डर हो गया है आज रोज आप देख रहें एक सो साथ करोड रुपया कानपूर में पक गाटन हो गया पूरे भारत में छे एक्सप्रेस वे वाला उत्तर प्रेस इकलोता सहर है और सबसे बड़ी बात यहां का गन्ना जो किसान बादन करता था जो आज नौ सालों से पेमेंट रुका था योगी सरकार ने आज से लगबक छे दिन पहले उसको पेमेंट रिलीज कर दिया सारे गन्ना किसानों को उतने दिन का बकाया मिल गया इससे किसान भी कुसान के बकाया मिल गया लेकिन देश के पूरे देश के किसान का नहीं मिला कि यूपी में चुना हुए इसलिए मिल गया माना जाए ना कि देश धीरे-धीरे कारे कर रहा है आप कहें ना कि नोट करें नहीं थी वहाँ काम कारे रही चोट के जा रही है कि उनका काम नहीं हुआ मंत्री आपको कम वाने हम अंतिम व्यक्ति तक अपनी काम को पहुच आएंग ine किसान से जाके पूछिए रात में जो सोता था लाठी लेके उसकी उसका आलत कर रहा है किसान सब मुझे लोगों ने बदाई है एक समस्या हमने देखी भी है कि किसान के रहा है कि एक बंदा हमें नाइट वाच में लगाना पड़ता है और उसकी रखवाली के लिए बेजना पड़ता है और देखें नाइट में किसानों का किसानों का किसानों का किसानों का पैसा भी कट रहा है गोश अला के नाम का यह समस्या है इस समस्या को जल्दी योगी सरकार के पास यह विवेशना गई है जल्दी उस पर करवाई की जाएगी निस्तारण किया जाएगा यह सारे गाहों की समस्या जो आवारे वाला जो मुद्दा था वू उस मुद्दे को मोधी सरकार के आने से योगी सरकार के आने से पूरे उत्तर प्रदेश में यह सारे भूचाड़ खाने बंद हो गये जिससे अवारा पसू की संख्या बढ़ गई इंको जिमेदारी है इसको योगी सरकार हर जिलों में छोटे-छ वारा पशू का और भेंगाई बेरोजगारी का देखे गाउं में यह समुद्धा किसान आवारा पशू जो छुट्टा मवेसी इनका तो बड़े पैमाने प्रसर है प्लस बिजली उत्तर पडेस में बिजली जो लगभक इस समय साड़े साथ आठ रुपया प्रती यूनिट है जो कि हमका हमको लगता है कि हिंदुस्तान में एक दो राज्यों के बाद तीसरे पोजिशन पैसी जो इत्ता है दूसरी गाउं में किसानों के यहां भी मीटर लगने सुरू हो गए हैं पहले वहां गाउं के यहां फिक्स रेट होता था उनका पंपिंग से टूबेल जो भी होता था तो अब क्या भी मीटर लगने लग गए हैं तो बड़े प्रमाने में रोजी रोजगार धंदे को लेके जो है इनके खिलाब जो है थोड़ा सा अक्रोज है पहले भी हम यहां डिबेट करके गए हैं लेकिन बार-बार आने का मकसद होता है कि मोहल कितना बदला है क् दो महीने पहले कुछ और महोल होता है दो महीने पहले कुछ और बादा किया जाता है जैसे कि कि सो करोड की सोकात देके गए प्रदान मंतरी नरेंद्र उदी यह बदला हुआ काशी कुरिडोर बदल गया तो इनका प्रभाव कितना पड़ता है इसलिए बार-बार आरा कर द उसका रिजल्ट ना जाए तभी पता लगेगा जब चनाओं का रिजल्ट आ जाएगा कि एक्चुल में जनता ने किसको समझा है किसको समर्थन दिया है आप उसके लिए इंतिजार करें लगता जुड़े रहे हैं आसा चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लैक करें और आस ने चलया करें पार जाएब करें रहे हैं